नमस्कार दोस्तों आप सभी का सौगत है हमारी यूटूब चैनल पर इस समय की बड़ी खबरे निकल के आ रहे हैं दोस्तों ये खबरे आप लोगों को लिए देखना जरूर ही है इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिए आईए आप लोगों को सभी खबरे के करके बतात और जो तीसरी सबसे बड़ी खबर निकल के आ रहे हैं आपको बता दे यसपी और बीएसपी के गड़ बंदन के बारे में मायवतिनिक क्या बड़ी बाते कहीं आपको सभी खबरे इसी वीडियो में मिलेंगी तो आईए चलते निउस देखते हैं उससे पहले दोस्तों आप आप हमारी यूटूब चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजे पास में बेल का इकन उससे जरूर दबाईए जिससे की आगे आने वाले वीडियो के लेटेश नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले जाए और वीडियो को प्यार बरा लाइक लेने के बाद लगा तकड़ा जटका जिया आपको बता दें पसंद और प्रोमोशन की जित पर छूटे जेडियो और अपना दल आपको बता दें जेडियो बिहार के अंदर गड़वंदर में है बीजेपी के साथ और अपना दल यूपी के अंदर आपको बता दें भाजप सिर्फ एक ही मंत्री पद मिलने से नितीज कुमार नाराज है और सरकार में नहीं सामिल होगी जदियू जिया यहां पे भाजपा को तकड़ा जटका लगता हुआ लेकिन देख सकते हैं जेडियू जो कि अब बिहार में विधान सभा के चुनाओ भी होने वाले हैं 2020 में तो दे है नितीज कुमार ने क्या कि और सरकार का हिस्सा नहीं रहेगी इस सामिल और से तर नितीज कुमार पिम मोदी सब्सपत लेकिन देख सकते हैं तो यहां पर बेटिऑपी जी आपको अगली बड़ी कबर बता दे सपा के बाद कॉंग्रेस ने भी निउस डिवेट से बनाई धूरी चैनल पर नहीं दिखेंगे पार्टी प्रवक्ता जैसा कि आप लोगों को पता है कि जो मोधी सरकार बनी है उसमें एहम भूमिका जो रही है वो मीडिया की रही है औ चुनाव आयोग की रही है तो देख सकते है चुनाव आयोग से भी सिकायद करने पहुँचे थे तमाम भी पच्छी पार्टी है वीवी पैट परचे हो की मिलान को लेकर लेकिन तो इसी को देखते हुए देख सकते हैं कॉंग्रेस ने बड़ा फैसला लिया है दोस्तों और तमाम मीडिया चैनलों को हिदायत दिया है और रिक्वेश्ट भी किये हैं उनसे कि कोई भी पार्टी प्रवक्ता को निउस डिबेट में ना बोलाया जाए किसी भी कारकरम के कि बार्टी दिखाई देंगे क्योंकि वो मीडिया से दूरी बनाए रखती हैं क्योंकि मीडिया जो है वो बिकी हुई है और सबी लोग जानते इसलिए मीडिया का सभी ने बहिस्कार करना सुरू कर दिया है जिया देख सकते सुर्जेवाला ने ट्वीट करते हुए लिखा भारतियर राष्टी कॉंग्रेस ने फैसला लिया है कि वहाँ अब टीवी डिवेट के लिए पार्टी के प्रवक्ता को नहीं भेजेंगी सभी न्यूज चैनल संपातगों से अनुरोध है कि वह कॉंग्रेस के प्रतिनिधियों को अपने सो में सामिल ना करें और ना ही सामिल होने के लिए कोई भी निमंतरन देया बुलाएं तो देख सकते हैं यह बड़ी कबर है जिससे कि मीडिया को जटका लगेगा और नरेंदर मोदी को भी समझ में आएगा जब सिर्फ मीडिया में उनके ही प्रवक्ता होंगे और सिर्फ वही सवालों के जवाब भी देंगे ना तो आप समाजवादी का पार्टी का आपको प्रवक्ता दिखेगा ना ही कॉंग्रेस का और ब्यस्पी का तो दिखता ही नहीं है क्योंकि वह मीडिया से दूरी ही बनाए रखते हैं बहुजन समाजवादी पार्टी तो देख सकते हैं यह बड़ी कबर निकल रखने वाले सभी पैनलिस्ट को हटा दिया था और बता दें आपको टीवी चैनलों से भी का था कि उनके प्रवक्ता को बहस के लिए अमत्रित ना किया जाए यह बड़ी कबर निकल के आई दोस्तों और बड़ी कबर आपको बताते हैं दोस्तों आज की सबसे बड़ी जो है जिस पे सभी की निगाया रहती है उत्तर प्रदेश से आ रही है आपको बता दें सपा और बस्ता के गठबंदन को लेकर माया बती जी ने बड़ा बयान दिया है बड़ी बाते कहीं है बता आईए आपको बताते है नतीजों के बाद मन्थन के मूर में नहीं बहुजन सम इसके अलाबा बस्ता के बोट प्रतिशत में भी बड़ोत्री देखी गई है तो देख सकते क्योंकि समाजवादी पार्टी को ही गड़बंदन के तैय जटका लगा लेकिन बहुजन जो समाजवादी पार्टी को जीरो से दस सीटों पर पहुँच गई तो यहां पर देख स समाजवादी बस्ता मंतन के मुण में नहीं है नतीजों के बाद बस्ता मुखिया मायवती ने एक प्रेस वारता में जो हार जो हुई है गड़बंदन के उसका सीधे सीधे तोर पर इवियम पर आरोप लगाया था आपको यह भी बता दें उन्हेंनों प्रेस कांफरेंस करक सीधे तोर पर इवियम को ही दूसी पाया था कि इवियम में जो गड़बड़ी हुई है उसी की वज़य से बीजेपी जीतती है और तमाम भी पच्छी पार्टियां हारती हैं क्योंकि इवियम में आप देख सकते बहुत सी जगों पर गड़बड़ियां सामने आई लेकिन आयोग इस बात को मानने को तयार नहीं है और आपको आगे बताते क्या क्या बाते बसपा की तरफ से निकले के वहीं बसपा के सूत्र बताते हैं कि मायवतिहाल फिलाल संगिठन में कुछ खास बदलावा और समिच्छा में अपना समय जाया नहीं करना चाह रही है उन्होंन उनकी तरफ से साफ कर दिया गया दिल्ली में जो बैठा कोई है दस सांसे दस सांसे जो जीत के गए है उनके साथ उन्होंने बैठा किया और बड़ी ख़पर निकल के आ रहे हैं आपको बता दें उनका साफ कहना है कि प्रदेश के अंदर सपा और बसपा का गटबंदन जारी रहेगा जिया आपको बता दें तमाम अटकले चल रहे थी कि जो समाजवादी पार्टी है बाउजन समाज पार्टी का जो गडबंदन है वो सफल नहीं हो सका क्योंकि जादा सीटे जीतने की उमीद थी एवियम की गडबड़ी हो तमाम जो मीडिया की तरफ से दिखाएगा यही अगर आप विधान सबा में चुनाओं में तब्दिल कर दीजिए तो योगी सरकार हिल रही है जी आपको ये खबर बता दें अगर जो ये वोट परसंटेज मिला है गडबंदन को और यही अगर आप विधान सबा चुनाओं में कनवर्ड कीजिए तो नरेंद्र मोदी को उत्तर प्रदेश के अंदर सीधे तोर पर जटका लगएगा और योगी सरकार सत्ता से बाहर हो जाएगी जिहां क्यूंकि विधान सबा के नतीजे जो अगर आप निकाली है तो वह समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी और आर अल्डी के पच्छ में ही आ हुई तो देख सकते हैं बहुत कम अंतर से हार हुए जाद अंतर से नही इसलिए जो आपको बता दे जो आकड़े निकल क्या है विधान सबा चेत्रों के साथ आपको बता दे बंपर जीत के साथ सत्ता में आ रही है 2022 में तो देख सकते हैं सपा बसपा का गड़बंदन अब जारी रहेगा ये बड़ी खबर है अगली बड़ी खबर आपको बता दें एक्टिव हुए राहुल गांधी जियां सरत पवार कुमार सौमी से की मुलका सरत पवार से राहुल की मुलकात तब हुई जब महराश्ट्र से दिल्ली तक राजनीतिक गलियारों में कॉंग्रेस न्सीपी के विले के कयास लगाये जा रहे हैं आपको बता दें पिछले सनिवार को कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक में पार्टी अध्यच पद से इस्तीफा देने की पेसकस के छटे दिन राहुल गांधी राजनीतिक तोर पर सक्रिये नजर आ रहा हैं गुरवार को रहुल गांधी ने न्सीपी प्रमुक सरत परवार से मुलाकात उनके घर जाकर की इससे पहले करनाटक के मुक्ष मंत्री और जेडियस के नेता एचडी कुमार सौमी ने रहुल गांधी से मुलाकात की सायोगी दलों के नेताओं से राहूल की ये मुलकात इसलिए हैं क्योंकि पिछले कुछ दिनों में वो अपनी पार्टी के चुनिंदा नेताओं को छोड़कर किसी भी नेता से मुलकात नहीं कर रहा है पिछले दिनों में उन्होंने राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं उनसे काफी नाराज हैं राहू गांधी कि राजस्थान के अंदर से कंग्रेस पार्टई एक भी सीट जीत नहीं पाइए तो देख सकते हैं अब राहू गांधी एक बार फिर से एक्टिम मोर में आ गया है एक्टिम मूब तो देख सकते हैं बड़ी Kपर निकल उठाया और बड़ी खबर है दो एक सकते हैं अगली बड़ी खबर आपको बता दें जगन ने सीम बनते ही पहले आदेश में गरी बूड़ों की पेंसन की तीन गुना बेरोजगार युवाओं को दी रहाजियां आंद्र प्रदेश के सीम बनते ही जगन मोहन रेड़ी ने मु पहुचाने वाले आदेश जारी किये हैं देख सकते उन्होंने इस बार आपको बता दें भारी भारी बहुमत से अपनी सरकार बनाई है प्रचंड बहुमत से आंद्र प्रदेश की अंदर 175 में से 151 लोग ये राज्यसभा में देख सकते विधान सबा का चुनाव जीता जीती हैं और अपनी पार्टी जब सपत ले रही थी तो देख सकते उन्होंने उसके ततकाल प्रभाप से बाद उसके बाद ग्रामीर युवाओं के लिए और बूढों बेरोजगारों के लिए पिंसन तीन गुना कर दिये और सभी युवाओं को राहत भी दिये तो ये अब बड़ी खबरे थी जो हम आप लोगों के लिए लेकर आए दोस्तों वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक जरूर कीजिए ज्यादा से ज्यादा अपने सभी दोस्तों तक सेर कीजिए क्योंकि बताइए यसपी और ब्यस्पी के गडवंदन के बारे में अपनी सभी द धन्यवाद